हेलो दोस्तों, क्या आपने कभी Atlantis की रहस्यमयी खोई हुई सभ्यता के बारे में सुना है? Atlantis एक शक्तिशाली और उन्नत सभ्यता थी जो बिना किसी निशान के गायब हो गई। कुछ लोग मानते हैं कि यह एक वास्तविक जगह थी, जबकि अन्य सोचते हैं कि यह सिर्फ एक मिथक है। लेकिन क्या होगा यदि Atlantis वास्तव में अस्तित्व में था? Atlantis की कहानी ने सदियों से लोगों की कल्पना पर कब्जा कर रखा है। Atlantis कहाँ स्थित रहा होगा, इसके बारे में कई सिद्धांत मौजूद हैं। कुछ का सुझाव है कि यह भूमध्य सागर में था, जबकि अन्य का मानना है कि यह अटलांटिक महासागर में था। कुछ लोग तो यह भी सोचते हैं कि यह अंटार्कटिका में रहा होगा। अनगिनत अभियानों और खोजों के बावजूद Atlantis का खोया हुआ शहर वैसा ही बना हुआ है, खोया हुआ। लेकिन Atlantis से जुड़ा रहस्य और साजिश दुनिया भर के लोगों को आकर्षित करती रहती है। जैसे कि क्या Atlantis एक अत्यधिक उन्नत समाज हो सकता था जिसकी तकनीक हमारी समझ से बहुत परे थी, या यह महज अहंकार और लालच के खतरों के बारे में एक सावधान करने वाली कहानी थी? सच्चाई जो भी हो, Atlantis की कथा हमारी कल्पनाओं में जीवित है। माना जाता है कि अटलांटिक महासागर में Atlantis एक टापू पर स्थित था। इस शहर का जिक्र यूनान के दार्शनिक और गणितज्ञ प्लेटो की कहानियों में मिलता है। 360 ईसा पूर्व प्लेटो ने इसे दुनिया का सर्वाधिक सभ्य नागरिक, सभ्यता का केंद्र माना था। समुद्र में डूबकर एक पहेली बन जाने वाले इस शहर को पूरे यूरोप का केंद्र भी कहा जाता रहा। समय समय पर इतिहासकार दावा करते रहे हैं कि यह शहर अब भी कहीं अटलांटिक महासागर में दफन है और इसके सबूत मिलते रहे हैं। मशहूर लेखक चार्ल्स बर्लिट्स ने भी अपनी किताब the Mystery of Atlantis में इसके अस्तित्व को साबित किया है और इसके गायब होने को बरमुडा ट्रायंगल की तरह ही रहस्यमयी माना है। कई वैज्ञानिकों और इतिहासकारों का मानना है कि वे एक न एक दिन इस शहर को भी खोज लेंगे, लेकिन सच तो यह है कि अब तक Atlantis शहर का अस्तित्व दार्शनिक प्लेटो की कल्पना ही माना जाता है। कोई भी इतिहासकार इस शहर के होने के दावे को साबित नहीं कर सका है, क्योंकि अब तक इस शहर का कोई भी अवशेष समुद्र तल में नहीं खोजा जा सका। इसका क्षेत्रफल लीबिया और पूरे एशिया के क्षेत्रफल से भी ज्यादा बताया जाता है। ऐसे में यह असंभव लगता है कि इतना बड़ा क्षेत्र ओशियोग्राफी की आधुनिक तकनीकों, पनडुब्बियों और गहन खोज के बावजूद वैज्ञानिकों की नजरों से बचा रह जाए। प्लेटो की कहानी भी अटलांटिक महासागर के जिस हिस्से में इसके होने का दावा करती है, वहां इतनी बड़ी जगह ही नहीं है जिसमें यह विशाल शहर समा सके। क्या समुद्र पूरे शहर को निगल सकता है? दुनिया भर में इतिहास में जिज्ञासा रखने वाले लोग आज भी खोए हुए शहर Atlantis को ढूंढ रहे हैं। आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही और भी रहस्यमयी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।